हेलो बच्चों, I am Amit Bijarnia, your physics teacher at Competishun. वैसे तो हम लोग कोशिश करते हैं कि जनरल फंडों पर कम से कम वीडियोस बनाएं। बड़े एक स्पेशल रिक्वेस्ट थी कबीर की फ्रॉम प्रवीण थ्री बैच। उसने कहा कि सर जो बच्चे रिपीट करने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास के बाद जेई के लिए, वो किस तरह से मोटिवेट रहकर सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ाई कर सकते हैं और वो किन किन प्रॉब्लम्स को फेस करेंगे, उसको किस तरह से हैंडल करना है, इस पर एक छोटा सा वीडियो बना दीजिए। इवन रिपीटर ही नहीं, मेरे ख्याल से जो क्लास ट्वेल्थ वाला बच्चा होगा वो भी लगभग लगभग सेम फेज से गुजरता है। तो मुझे लगा कि यार ना कोई बच्चा बाद में आज के पाँच महीने बाद छः महीने बाद पूछे कि सर अब मैं यहाँ यहाँ फंसा हुआ हूँ तो मुझे क्या क्या करना चाहिए, उससे पहले मैं उसको आज ही बता दूँ कि तुम यहाँ यहाँ फंस सकते हो और जहाँ जहाँ फंस सकते हो उससे निकलने के ये ये रास्ते हैं। तो चलिए मैं कोशिश करूँगा कि मैं इस वीडियो को नियरली सात आठ मिनट के अंदर ही रैपअप कर दूँ। हालांकि मेन कोशिश हमारी ये रहती है कि हम जो भी अच्छे वीडियोस हैं वो एक एक मिनट के अंदर निपटा दें, जिससे आपका टाइम वेस्ट ना हो। बट ये वाला वीडियो बेटा एक मिनट के अंदर तो बैठेगा नहीं कैसे भी। आ, सबसे पहली बात कि जो बच्चा जिस साल एग्ज़ाम देने वाला होता है वो काफ़ी टर्मोइल से गुजरता है, मैंने मतलब काफ़ी सारे अप्स एंड डाउन्स आते हैं। कभी वो बहुत ही एस्केलेटेड फील करता है, कभी वो अचानक से काफ़ी डीमोटिवेटेड फील करता है, फिर वापस से कभी बहुत भयंकर तरीके से वो एंथुजियास्टिक फील करता है, फिर वापस से वो खूब दुखी फील करता है और काफ़ी ऐसे अपहीवल टास्क भी उसके सामने आते रहते हैं। ऐसे केस में मुझे कई बार ऐसा लगता है कि सक्सेसफुल होने के लिए या फिर एग्ज़ाम में अच्छा करने के लिए बच्चे के आईक्यू के साथ उसका इमोशनल कोशेंट भी अच्छा होना ज़रूरी है। तो इस बच्चे को एग्जैक्टली पता है कि इस तरह के सिचुएशंस तो आएंगे आएंगे, अप्स एंड डाउन्स तो आएंगे आएंगे, I just have to face them. मुझे उस तरह से फेस करना है कि मैं किसी तरह से इन ख़राब सिचुएशन से बाहर निकल जाऊँ, वापस अपने ट्रैक पे आ जाऊँ। और वो बड़े आराम से इसको part and parcel of JEE या नीट प्रिपरेशन मान के चलता है, वो किसी तरीके से अच्छा स्कोर आखिर में कर लेता है। तो चलिए इस बारे में एक हल्का फुल्का डिस्कशन करते हैं। लास्ट ईयर में जब बच्चा एग्ज़ाम देने वाला होता है उस साल में कौन सी कौन सी बेसिक प्रॉब्लम्स जो है जो बच्चा फेस करता है, मैंने कुछ सिक्स प्रॉब्लम्स के आसपास लिखी हैं। हालांकि प्रॉब्लम्स तो और भी हो सकती हैं, ये मेजर वंस हैं। हो सकता है कि प्रिपरेशन के शुरुआती टाइम में आपको लगे कि नहीं सर इनमें से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट जैसे जैसे टाइम बीतता है वैसे वैसे ऐसी प्रॉब्लम्स लगातार आती हैं। अ, सबसे पहला जो प्रॉब्लम बच्चे फेस करते हैं दैट इज़ प्रोक्रेस्टिनेशन, कि बच्चा होमवर्क को टालता रहता है, क्लासेस अटेंड करने को टालता रहता है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करने को टालता रहता है और इवन टेस्ट जो उसे कोचिंग के अंदर देना चाहिए उसे लगातार वो टालता रहता है। इस टालने के कारण लगातार लगातार उसका जो काम है वो लगातार इकट्ठा होता रहता है। जो मैंने दूसरा पॉइंट भी लिख रखा है कि दैट इज़ बैकलॉग. बैकलॉग मतलब बेटा ठीक है कि क्लास के अंदर पढ़ाया जा रहा है लेट से एन नंबर का चैप्टर और आप अभी सिर्फ और सिर्फ एन माइनस थ्री वाला जो चैप्टर है उसी के सवाल कर रहे हो। तो ऐसे केस में बच्चे को ऐसा लगता है कि बहुत ही अपहीवल टास्क है और वो बड़े आराम से उसे, उसे ऐसा लगता है कि यार ये आराम से चीज़ें मेरे से नहीं हो पाएंगी और थोड़ा सा हल्का सा डिसहार्टन फील करता है। तो ये बैकलॉग कभी क्रिएट होने देना ही नहीं चाहिए, कभी प्रोक्रेस्टिनेशन को अवॉइड करना चाहिए।
अब प्रोक्रेस्टिनेशन को अवॉइड करना चाहिए, बोलना आसान है, है ना, करना मुश्किल है। तो मैं एक बात कहूँगा कि प्रोक्रेस्टिनेशन को अवॉइड करने के लिए एक तो of course self motivation is must, है ना, उसकी तो मतलब कोई बराबरी है ही नहीं। बट फिर भी आप अपनी लाइफ में दो तीन चेंजेस कर सकते हो जिससे तुम बड़े आराम से प्रोक्रेस्टिनेशन को दूर कर सकते हो। पहला ये कि हमेशा शॉर्ट टर्म टारगेट्स बनाओ। अगर आपने लॉन्ग टर्म टारगेट्स बनाए ना तो थोड़ा सा ना बोरियत महसूस होगी कि यार एक्चुअल एग्जाम तो आज से सोलह महीने दूर है, सत्रह महीने दूर है, बहुत टाइम पड़ा है, पढ़ लेंगे, कल कर लेंगे, आज की क्या ज़रूरत है, आज तो मज़े कर लेते हैं, आज तो किसी शादी में चले जाते हैं, आज तो चिल मचा लेते हैं। तो ऐसी चीज़ दिमाग में लगातार आती रहेंगी। तो हमेशा शॉर्ट टर्म टारगेट्स बनाओ कि यार आज के दिन मुझे ये ख़त्म करना है, इस वीक में मुझे ये काम करना है, तीन तीन वीक बाद जो एग्ज़ाम होगा उसके अंदर मुझे इतना स्कोर करना है। तो शॉर्ट टर्म टारगेट्स बनाएं और ख़ास तौर से एक दिन का, सात दिन का और इक्कीस दिन के, ऐसे शॉर्ट टर्म लगातार टारगेट्स बनाएं और लगातार उन टारगेट्स पर लगातार वर्क करते रहें। अगर इन टारगेट्स की तरफ लगातार काम करते रहोगे, इनकी तरफ लगातार दौड़ते रहोगे तो प्रोक्रेस्टिनेशन ज़्यादा दिमाग में आएगा नहीं, ठीक है। और अगर ये सोचोगे ना कि एग्ज़ाम अपना सत्रह महीने दूर है, सोलह महीने दूर है, तो ऑब्वियस बात है कि फिर तो काफ़ी हद तक हम थोड़े से सोचेंगे अरे ठीक है कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे। तो हमेशा शॉर्ट टर्म टारगेट्स को ही फॉलो करें, शॉर्ट टर्म टारगेट्स की तरफ ही लगातार चलते रहें। साथ ही साथ एक टाइम टेबल ज़रूर बनाएं और आइडियल टाइम टेबल नहीं बनाना है, आपको फिजिबल टाइम टेबल बनाना है, ठीक है। सब बच्चे ये ना आइडियल टाइम टेबल बनाते हैं कि हाँ ये आइडियल है, फिर उसको फॉलो करते नहीं है तो और डिमोटिवेशन फील होता है। फिजिबल बनाओ, जिसको तुम्हें लगता है कि मैं इसको मैं इसको रिलीजियसली फॉलो कर सकता हूँ, उसे बनाओ। क्योंकि इंसान ने कोई चीज़ सोची और उसको जब वो करता है तो उसे अच्छा फील होता है। मान लो कि उसने टाइम टेबल बनाया कि मैं तो बारह घंटे पढ़ूंगा और मान लो कि वो आठ घंटे पढ़ रहा है, तो उसे दुख लगता है कि यार मैंने जितना सोचा था ना उतना कर नहीं पाया। उसके बजाय वो आठ घंटे का ही टाइम टेबल बनाए और आठ घंटे ही पढ़े तो उसे अच्छा फील होता है कि हाँ यार जो मैंने सोचा था मैंने वो कर लिया। तो फिजिबल टाइम टेबल बनाए, आइडियल नहीं, ठीक है। और हर इंसान के लिए फिजिबल अलग अलग हो सकता है, आप अपने हिसाब से टाइम टेबल बनाएं और कोशिश ये करें, मेरी तरफ से तो मैं कहूँगा कि कोशिश ये करें कम से कम दिन के अंदर एक बार, है ना, कम से कम एक बार थ्री आवर्स की लॉन्ग कंटिन्यूस सिटिंग तो होनी चाहिए टाइम टेबल के अंदर, कम से कम एक बार तो, कम से कम एक बार तो, ठीक है, कम से कम एक बार तो लगातार तीन घंटे की सिटिंग होनी चाहिए, क्योंकि एक्चुअल एग्जाम तीन घंटे का देना होता है, तो ये सिटिंग होनी चाहिए। ये दोनों पॉइंट तो खैर रिलेटेड थे। नेक्स्ट is, बहुत सारे बच्चे जो निपटते हैं वो निपटते हैं मोबाइल फ़ोन के कारण। देखो यार, जैसे जैसे न्यूक्लियर रिएक्शंस हैं, न्यूक्लियर रिएक्शन का अगर तुम कंस्ट्रक्टिव यूज़ करोगे तो ऑब्वियस बात है कि उससे तुम न्यूक्लियर प्लांट बना सकते हो और पूरी दुनिया की जो भी एनर्जी क्राइसिस है उसको दूर कर सकते हैं। लेकिन उसी न्यूक्लियर रिएक्शन से हम लोग एटम बम भी बना सकते हैं और ऑफकोर्स पूरी दुनिया को ख़त्म भी कर सकते हैं, ठीक है। सो एक ही सोर्स को हम पर डिपेंड करता है कि हम उसको किस तरह से यूज़ कर रहे हैं। मोबाइल फ़ोन को जो टॉपर बच्चा होगा, जो अच्छा बच्चा होगा, जो फोड़ू बच्चा होगा, वो उसे कंस्ट्रक्टिव तरीके से यूज़ करेगा। और जो बच्चा थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा फिसड्डी होगा, वो क्या करेगा कि उसी मोबाइल फ़ोन के अंदर पबजी खेलेगा या कोई और गेम खेलेगा या फिर व्हाट्सएप, टेलीग्राम, मूवीज़, नेटफ्लिक्स इनमें लगा रहेगा। सो सेम सोर्स है, उसी सेम सोर्स को दो अलग अलग इंसान अलग अलग तरीके से यूज़ कर रहे हैं। आपको थोड़ा सा इस बारे में कोशिश रहना पड़ेगा कि कोशिश एफर्ट्स लगातार आपको मारने पड़ेंगे कि आप हमेशा जो भी आपके पास इस तरह के संसाधन है उसको थोड़ा सा आप कंस्ट्रक्टिव वे के अंदर यूज़ करो। इसमें यह भी कहूँगा कि अगर आपको मान लीजिए कि mobile phone, gaming, social media अगर बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है तो बिल्कुल ब्लैकआउट भी आप कर सकते हो कि यार मैं तो सिर्फ और सिर्फ क्लास के लेक्चर्स देखने के अलावा इन पर कभी आऊँगा ही नहीं। और ये शुरुआत में मुश्किल लगेगा, लेकिन जैसे ही सात आठ दिन आप अगर ये वाला व्रत अगर रख लोगे तो फिर धीरे धीरे ही आपके बिहेवियर के अंदर आना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। सो इनसे दूर रहने की पूरी कोशिश करें। चौथा जो सबसे बड़ा जो डीमोटिवेटिंग फैक्टर होता है वो है कम मार्क्स। मान लो बच्चा खूब पढ़ रहा है, बढ़िया पढ़ रहा है, अच्छी पढ़ाई कर रहा है, स्वास्थ्य बढ़िया है, सब बढ़िया, अच्छी पढ़ाई, फिर भी नंबर नहीं है। मान लो तीन सौ नंबर का पेपर था और सब कुछ करने के बाद उसके डेढ़ सौ नंबर आए, तो इन जनरल बच्चा जो समझदार नहीं होता वो क्या सोचता है कि अरे यार इतना सारा पढ़ने के बाद मेरे डेढ़ सौ नंबर आए, मुझे तो ना फलां आईआईटी के अंदर फलां ब्रांच चाहिए, मुझे फलां एनआईटी के अंदर ये वाली ब्रांच चाहिए, इस तरह की बातें सोचते हैं। उसके लिए तो मुझे 220 नंबर चाहिए, 230 नंबर चाहिए, तो कभी आएंगे नहीं ऐसे, तो वो सोचता ही ऐसा नेगेटिव है। बल्कि ये तो पहला टेस्ट है, <clears throat> डेढ़ सौ नंबर तो आ जाए हैं, अगर अच्छे खासे एफर्ट के बाद आपके डेढ़ सौ नंबर आए हैं तो डिसहार्टन होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ये जो नंबर हैं, ये जो मार्क्स हैं, ये ऑब्वियस बात है कि फंक्शन ऑफ टाइम है, और आपको कोशिश करना है कि इस फंक्शन का जो स्लोप है वो पॉजिटिव है। मतलब अभी डेढ़ सौ आए, बाद में वन सिक्सटी आए, बाद में वन सेवेंटी आए, और बाद में आखिर में आते आते ये नंबर आपके बड़े आराम से दो सौ बीस, दो सौ तीस, इवन दो सौ साठ, दो सौ सत्तर के आसपास भी जा सकते हैं। लेकिन आपने जो एफर्ट ये डेढ़ सौ नंबर लाने के लिए लगाए हैं, उन एफर्ट्स को लगातार को कंटिन्यूस रखना है। बहुत सारे बच्चे वो डेढ़ सौ नंबर देख के सोचते हैं अबे आईआईटी तो हो ही नहीं सकता, एनआईटी तो हो ही नहीं सकता, और वो गिव अप मार देते हैं। फिर ऑब्वियस बात है उनके डेढ़ सौ भी नहीं आते, एक सौ चालीस, एक सौ तीस ऐसे लगातार घटते रहते हैं। सो आपको लगातार क्या करना है कि आप जो काम कर रहे हो उसे कंटिन्यू रखो। If you are doing something good, keep on doing it good, हो जाएगा काम, कोई दिक्कत नहीं। Next is that is emotional turmoil. जैसे मैंने कहा कि ये इमोशनल टर्मोइल और ये ओवर एक्सपेक्टेशन वाला जो पॉइंट है काफ़ी हद तक आपस में अगेन एक दूसरे से रिलेटेड है। बहुत सारे बच्चों के खुद से और बहुत सारे बच्चों की बच्चों से उनके पेरेंट्स की बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस होती हैं कि ये ऐसे करेगा, वो करेगा, वगैरह वगैरह। तो ये उसमें से कई एक्सपेक्टेशंस जो होती हैं वो रियलिस्टिक भी नहीं होती कि यार मैं तो आईआईटी बॉम्बे में ही कंप्यूटर साइंस लूँगा, आईआईटी दिल्ली में कंप्यूटर साइंस लूँगा, दो घंटे पढ़ाई नहीं कर रखी होती उसने, और उसको आईआईटी बॉम्बे में सी एस चाहिए होता है, आईआईटी दिल्ली में सी एस चाहिए होता है। ये थोड़ी सी जो ओवर एक्सपेक्टेशंस हैं ये मुझे ऐसा लगता है कि डिप्रेशन का सबसे बड़ा कारण है, सबसे बड़ा कारण है। नंबर कम आना उतना बड़ा कारण नहीं है, जितना बड़ा कारण ये है कि हम हर चीज़ में ओवर एक्सपेक्टेशन करते हैं कि या तो आईआईटी दिल्ली बॉम्बे में सीएससी लूँगा या कुछ नहीं लूँगा। ऐसे बिल्कुल बाइनरी तरीके से सोचते हैं, ज़ीरो और वन की तरह सोचते हैं। ज़ीरो और वन की तरह सोचने के बजाय हमेशा साइनोसोइडल तरीके से सोचो कि हाँ यार जितना एफर्ट करूँगा उतना मिल जाएगा। इस इमोशनल टर्मोइल से या ओवर एक्सपेक्टेशन से बाहर निकलने का सिर्फ और सिर्फ एक ही रास्ता है कि आप अपनी बात को मनाओ, अपने आप को मनाओ इस तरीके से कि भाई मैं तो सिर्फ और सिर्फ अपने आप से उतनी ही एक्सपेक्टेशंस करूँगा जितनी मैं पढ़ाई करूँगा, दैट्स इट. अगर मैंने खूब सारी पढ़ाई कर रखी है, बढ़िया पढ़ाई कर रखी है तो ज़्यादा एक्सपेक्ट कर लेंगे, और कम पढ़ाई कर रखी है तो एक्सपेक्टेशन अपने आप से कम ही रखेंगे, और इस कारण से हम एटलीस्ट खुश तो रहेंगे, ठीक है। वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम है, ठीक है। तो मैं कहूँगा कि इन इमोशनल टर्मोइल से निकलने का सिर्फ और सिर्फ एक ही रास्ता है, खुश रहें, स्वस्थ रहें और एक्सपेक्टेशंस आपके एफर्ट्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रखें। मैंने कुछ पॉइंट्स और लिखे हुए हैं जिन पॉइंट्स पर आपको लगातार काम करना है, लगातार पूरे साल भर काम करना है। कभी भी आपकी जो क्लास है उसको लीव नहीं करना, कोई क्लास नहीं छोड़नी है, हमेशा क्लास तो अटेंड करनी ही करनी है। किसी अनफोर्सिन रीजन से अगर मान लो कि क्लास मिस हो गई, मान लो किसी शादी में जाना पड़ गया, किसी फंक्शन में जाना पड़ गया, कुछ और हो गया, बीमार पड़ गए, तो उस बैकलॉग को जल्द से जल्द कंप्लीट करने की कोशिश करें। और अगर मान लो कभी बैकलॉग क्रिएट हो भी जाए तो उस बैकलॉग को जब निपटा रहे हो उस टाइम पर हल्का सा कॉम्प्रोमाइज़ भी कर लिया करो। जैसे मान लो कि लेट से पाँच चैप्टर का बैकलॉग हो गया फिजिक्स के अंदर, तो अब टाइम तो कांस्टेंट ही है, टाइम तो फिक्स ही है, तो वो जो पाँच चैप्टर का जो बैकलॉग हुआ है उसकी प्रैक्टिस में हल्का सा कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया करो। हो सकता है कि तुम पहले एन नंबर ऑफ क्वेश्चंस करते थे, अब तुम उन जो पांच जो चैप्टर बीते हों उनसे तुम सिर्फ और एन बाई टू या N by three number of question ही करके आगे मूव ऑन करो। आगे मूव ऑन करना और कोर्स को कैचअप करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ना कि मैं उन्हीं के सवाल बार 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 लगातार करता रहूं और बैकलॉग लगातार पाइल अप हो जाए। तो जब कभी बैकलॉग पाइल अप हो, वैसे क्या करो, बैकलॉग को निपटाओ और प्रैक्टिस करने में हल्का सा कॉम्प्रोमाइज़ कर लो। इससे तुम उतने ज़्यादा हर्ट नहीं होगे। ज़्यादा हर्ट कब होगे कि तुम उसी बैकलॉग के अंदर लगातार फंसे रहो, उस विशियस सर्कल में लगातार फंसे रहो, ठीक है। तो जल्द से जल्द उसको पूरा करके वापस वहीं तक पहुंचने की कोशिश करो जहां पर एक्चुअल क्लास चल रही है। क्लासेस अटेंड करने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बड़ा ये है कि आपने जो कुछ सीखा उसे आप अप्लाई करना सीखो, because you know it very well कि JEE is not same like board exam. यहाँ पर आपने जो चीज़ सीख रखी है, आपने जो कॉन्सेप्ट सीख रखा है, आपने जो फॉर्मूला सीख रखा है, उसको किस तरह से सवाल के अंदर अप्लाई करना है, किस तरह से सिचुएशन में अप्लाई करना है, वो आपको आना चाहिए। और वो तब आएगा जब आप क्लास में सीख लोगे और उसके बाद आपको, आप उसको किसी सवाल के अंदर अप्लाई करोगे, तब जाके आपके दिमाग के अंदर वो चीज़ें फिट बैठेंगी। तो कोशिश करो कि जो चीज़ सीखी उसका होमवर्क उसी दिन निपटा दिया, उसके जितने क्वेश्चंस कर सकते हो उतने क्वेश्चंस कर लो। क्वेश्चंस में मैं पहले इस बात को क्लियर कर लूँ कि जो भी आपकी कोचिंग का मटेरियल है वो बेस्ट है।
बराबरी ही नहीं है इसकी। कोई भी समझदार बच्चा, कोई भी सीनियर बच्चा जो आपका हित चाहता होगा वो भी आपको ये वाली बात बोलेगा कि एन नंबर ऑफ बुक्स खरीदने से कोई फ़ायदा नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपका कोचिंग मटेरियल वाला जो सवाल है वो लगाओ। अगर वो तुमसे बन जाते हैं फिर तुम्हारी मर्जी हो वो करो। लेकिन होता क्या, उल्टा होता है। बच्चा क्या सोचता है कोचिंग मटेरियल तो ऐसे ही है, वो दस बुक लेके आता है और उन दस बुक में से सिर्फ और सिर्फ एक ही चैप्टर करता है। फिजिक्स में उन दसों बुक से वो रेक्टिलिनियर मोशन करके बैठा है, ठीक है। उससे रेक्टिलिनियर मोशन सब मान लो सबसे पहला चैप्टर है तो दस बुक से वो, अ, सिर्फ और सिर्फ रेक्टिलिनियर मोशन करके बैठा है। होना उल्टा चाहिए था, एक सोर्स से दस चैप्टर करने चाहिए थे, उसने एक ही चैप्टर दस सोर्स से कर लिया और वो किसी से भी सेटिस्फाइड नहीं है। तो क्योंकि उसके दिमाग इस तरह से है कि वो डिससेटिस्फाइड ही रहता है बच्चा। इसकी बजाय आप एक सोर्स को पकड़ो, रिलीजियस ही पकड़ो और उसको निपटाओ। उसको निपटाने के बाद अगर आपके पास समय मिलता है तो अपने टीचर से पूछ लो कि सर हो गया, अब बताओ क्या करना है। तो टीचर अपने आप बोल देगा कि बेटा तू इरोडो कर ले। टीचर बोलेगा तो बहुत फूड हो तो बोल देगा कि इरोडो कर ले। टीचर बोलेगा कि नहीं यार इसको मीडियोकर टाइप ऑफ क्वेश्चंस की संख्या ज़्यादा चाहिए, तो टीचर अपने आप बोल देगा कि बेटा तो एक काम कर ले, एच सी भी कर ले। तो वो टीचर आपके हिसाब से आपको बता देंगे। बट जो कोचिंग मटेरियल है वो होने के बाद ही इस तरह के टेंट्रम्स करने, अदरवाइज नहीं करने। नेक्स्ट is, कभी भी किसी भी केस के अंदर आपको टेस्ट तो छोड़ना ही नहीं है। मैं बहुत ही क्लियरली इस बात को बोल रहा हूँ कि जो बच्चे टेस्ट छोड़ते हैं ना वो कायर होते हैं, तय बात है। वो बहाने मारते रहते हैं पूरे साल भर कि मेरा सिलेबस नहीं हुआ इसलिए मैंने टेस्ट छोड़ दिया। कोई बात नहीं, तुम मान लो कि पॉइंट सेवन टाइम्स अगर पॉइंट सेवन मान लो सत्तर परसेंट अगर सिलेबस कर गए, कोई बात नहीं, वो सत्तर परसेंट के ऊपर भी तो सवाल होंगे ना, मोस्टली सवाल तो सत्तर परसेंट पे होंगे, उन सत्तर परसेंट के सवाल ढूंढ के सवाल कर लो। मोस्टली बच्चा टेस्ट कोचिंग के देता ही नहीं, और उसके पीछे मेन कारण ये है कि उसे डर लगता है, उसके अंदर खौफ बैठा हुआ है कि नंबर कम आ गया तो क्या हो जाएगा। अरे क्या ही हो जाएगा, कोचिंग का टेस्ट तो है, कौन सा कोई हाथ काट देगा, क्या फ़र्क पड़ जाएगा इस बात से। अगर सत्तर परसेंट सिलेबस है कोई बात नहीं, सवाल उस पूरे पूरे टेस्ट में ढूंढ लो कि कौन से सत्तर परसेंट सवाल मैंने पढ़ रखे हैं वो कर लो। अस्सी परसेंट सिलेबस है तो ढूंढ लो कि उस अस्सी परसेंट में से कौन से सवाल हैं वो कर लो, इसमें कौन सा लोड है, जितना आता उतना कर लो, बाकी छोड़ दो। लेकिन अगर मान लो कि हम टेस्ट को देना अगर छोड़ देंगे तो इसका मतलब हमने डरना स्टार्ट कर दिया। चीज़ें कम आती हैं उसका इलाज तो है, डर का इलाज इतना आसान नहीं है। अगर हम एक बार एग्जाम से डरने लग गए, टेस्ट से डरने लग गए, मार्क्स से डरने लग गए, तो उस डर से बाहर निकालना बच्चे को ज़्यादा मुश्किल होता है। सवाल नहीं आता, फॉर्मूले नहीं आते, फॉर्मूला अप्लाई नहीं करना आता, उसमें से बच्चे को निकालना बहुत आसान होता है। दस सवाल करा तो बच्चे को अपने आप सीख जाता वो तो, है कि नहीं। तो इसलिए टेस्ट को तो वही बच्चा छोड़े, अपने कोचिंग के टेस्ट वही बच्चा छोड़े जिसको अपनी रैंक डुबोनी हो। मैं क्लियरली इस बात को बोल रहा हूँ। और जो कायर बच्चे होते हैं वही टेस्ट छोड़ते हैं। बहादुर बच्चे को पता है ठीक है इस बार कम पढ़ के गए कम नंबर आ जाएंगे, अगली बार ज़्यादा पढ़ के जाएंगे ज़्यादा नंबर आ जाएंगे, क्या लोड है इसके अंदर, है कि नहीं। जब भी टेस्ट दो हमेशा उस टेस्ट को एनालाइज करो। मान लो कि तीन सौ नंबर का टेस्ट था और तीन सौ नंबर में से तुम्हारे दो सौ नंबर आ गए, फॉर एग्जाम्पल सौ नंबर के सवाल या तो आपने किए नहीं या आपसे छूट गए। हमेशा इस ये जो सौ नंबर के सवाल जो आपसे छूटे हैं या फिर जो आपने गलत किए उनके साथ समय बिताओ।
ये 100 नंबर के जो सवाल आपसे छूटे हैं और गलत हुए हैं, यही आपका हित चाहते हैं, यही आपकी रैंक को बढ़ाएंगे। वर्क ऑन देम। क्या गलती हुई, क्या मैं कैलकुलेशन मिस्टेक कर रहा हूँ, क्या मैं सिली मिस्टेक कर रहा हूँ, क्या मुझे कॉन्सेप्ट ही नहीं आता, क्या मुझे टॉपिक ही नहीं आता, उस पर वर्क करो। इस पर अगर वर्क करोगे तब जाके ये 200 के दो, 210 होंगे। इन 100 पर काम करोगे तब जाके 220 होंगे। इन 200 को घूरते रहोगे ना तब कुछ नहीं होगा कि ओ my God मैं कितना फोड़ूं, 300 से 200 नंबर लिया और इस 200 नंबर में कितना टफ सवाल था, ये मैंने कर दिया, मैंने ये कर दिया, मैंने, इनको घूरने से कुछ ना होगा। इसको घूरोगे, इस पर समय बिताओगे, तब जाके 200 के अंदर 210, 220 इस तरह से मार्क्स आपके बढ़ेंगे। हमेशा टेस्ट को एनालाइज करो, उसे समय दो। अपने स्वास्थ्य का, Physical मेंटल हेल्थ का अच्छा ध्यान रखें। जब भी समय मिले जॉगिंग करें, खेलें, कूदें, मेडिटेशन करें। जब भी समय मिले ऐसा कीजिए। जो अच्छा बच्चा होता है उसे बड़े आराम से वो समय निकाल लेता है, ठीक है, खेलने कूदने मेडिटेशन करने के लिए समय निकाल लेता है। अपने स्वास्थ्य का अच्छा ध्यान दें। मैं तो ऐसा मानता हूँ कि आइडियली बच्चे को 7 घंटे तो कम से कम सोना ही सोना चाहिए। और अगर मतलब ठीक है, अगर अच्छा दिमाग काम करता हो, बढ़िया दिमाग कर, काम करता हो, साढ़े सात आठ घंटे भी सो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा नहीं कि हम उस सोने वाले आधे घंटे में ही कुछ उखाड़ लेंगे। जितना टाइम जाग रहो अगर मैं उखाड़ना होगा तो उसमें उखाड़ लेंगे यार। तो बढ़िया आराम से सो, बढ़िया खाओ पियो, खेलो कूदो, मेडिटेशन करो, कोई इशू नहीं है। जिस उसके अलावा जो टाइम बचता है उसको भी अगर एफिशिएंटली यूज़ कर लिया, उसमें भी अगर डे ड्रीमिंग नहीं की तब भी फोड़ लेंगे, अगर फोड़ना होगा तो, ठीक है। स्वास्थ्य का अच्छा ध्यान रखें, कोई दिक्कत नहीं। इसके अलावा मैं एक बात और कहूँगा कि यार देखो, जो जेई की प्रिपरेशन होती है ना, वो सिर्फ और सिर्फ हमें एक परसेंटाइल, रैंक, कॉलेज और ब्रांच ही नहीं देती है, बल्कि बहुत सारी चीज़ें और भी सिखाती हैं। जेई की प्रिपरेशन जो बच्चा करता है और वो जो ढंग से करता है, वो इन सब चीज़ों के साथ साथ, मतलब ये तो सब बोनस है कि मान लो किसी बच्चों को आईआईटी दिल्ली में कोई ब्रांच मिल गई तो बोनस है, आईआईटी बॉम्बे में कोई ब्रांच मिल गई, ट्रिपल आईटी हैदराबाद में कोई ब्रांच मिल गई, है ना, मतलब कुछ कोई उससे अच्छी कॉलेज के अंदर अच्छी ब्रांच मिल गई, ठीक है, लेट्स से, वो तो बोनस है। जो असली चीज़ जो बच्चा जेई की प्रिपरेशन में सीखता है वो वर्क एथिक्स है कि यार वो किस तरह से टाइम को एफिशिएंटली यूज़ करना है, किस तरह से कम टाइम के अंदर ज़्यादा प्रोडक्टिविटी लेके आनी है, उस पर लगातार काम करता है बच्चा, क्योंकि जब बच्चा पढ़ रहा होता है तो इन चीज़ों पर काम करता है। अपने एप्टीट्यूड को किस तरह से बेटर करना है, किस तरह से यूज़ करना है, रैशनल थिंकिंग किस तरह से मुझे अपनी बढ़ानी है, टेस्ट स्किल्स कैसे अच्छी करनी है, सवाल ना भी आता हो तो भी कोई ना कोई जुगाड़ लगाकर, चेक मेथड लगाकर मैं आंसर निकाल लूँ, है कि नहीं, ऐसी चीज़ें सोचना और अपना इमोशनल क्वोशेंट बेटर रखना कि हाँ ठीक है, पता है कि यार जेई की प्रिपरेशन के अंदर अप्स एंड डाउन्स लगातार आते हैं, तो जब भी डाउन्स वगैरह आएंगे तो मुझे पता है कि how to bounce back. ये तो चीज़ें हम सीखते हैं, ये ज़िंदगी भर हमारे काम आती हैं, ठीक है। जेई की रैंक हो गई, बड़ा ठीक है, ब्रांच हो गई, आईआईटी हो गई, वो तो ठीक है, एक थोड़े टाइम ही काम आती है। बाकी टाइम तो ये आपकी जो स्किल्स हैं ये ज़्यादा काम आती है। ये स्किल्स तब भी काम आएंगे जब तुम 4 साल बाद यूपीएससी का एग्जाम दे रहे होंगे, या फिर जीआरई का एग्जाम दे रहे होंगे, जीमैट का एग्जाम दे रहे होंगे, या फिर मान लो लेट्स कोई बिजनेस कर रहे होंगे। तो ये जो सेट ऑफ स्किल्स हमने इस साल डेढ़ साल के अंदर क्रिएट की हैं या फिर मतलब एक तरह से आपने एनहांस की अपने अंदर, ये हमेशा काम आएंगे। और जो सत्रह अठारह साल की उम्र के अंदर कोई बच्चा अगर इन पर काम करता है तो वो तो फोड़ेगा ही फोड़ेगा, उसको रोक सकता ही नहीं। तो ऐसा मान के चलो कि जेई की प्रिपरेशन में जेई की रैंक, आईआईटी मिलना, एनआईटी मिलना, ब्रांच मिलना, उसके साथ साथ ये सब चीज़ें मिलना भी मस्ट है। हाँ, ये बात मैं मानता हूँ कि जिन बच्चों को आईआईटी मिलती है, एनआईटी मिलती है, वो इतनी मेहनत कर चुके होते हैं और इतनी एफिशिएंटली मेहनत कर चुके हैं कि उनके अंदर लगभग लगभग सारी सारी क्वालिटीज़ थोड़ी बहुत तो उनके अंदर बिल्टअप हो ही जाती हैं। चलो खैर, मैंने अपने तरफ से जितनी बातें थी शायद मैंने सारी सारी बोल दी। और खूब पढ़ें, मस्त रहें, सिस्टमेटिक रहें, कभी भी कोई बैकलॉग क्रिएट ना होने दें। मैंने कहा था कि छः सात मिनट लगेंगे, लेकिन लगता है कि शायद ज़्यादा लग गए। चलिए कोई बात नहीं, फिर भी कोई सवाल पूछना हो तो पूछ लेना, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। चलिए खुश रहिए, मस्त रहिए, ऑल द बेस्ट।